Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए एक और बहुत हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेके आई हूँ। आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये बच्चे हो या बड़े दोनों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप एक बार ज़रूर बनाइएगा मेरे कहने पे। ये तवे पे बना हुआ है और ये अंडे का बना हुआ, अंडे और आटे का। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप आटा लिया है। इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। साथ में इसमें मैं तेल डाल रही हूँ। तो आप दो से तीन चम्मच इसमें तेल डाल दें। घर का जो नॉर्मल चम्मच है उसी चम्मच से मैंने डाला है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। पहले हम तेल और नमक को बहुत अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि ये थोड़ा सा खास्ता बने अंदर से। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम बहुत ज़्यादा मुलायम भी नहीं dough गूँथेंगे और नहीं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। आपको मीडियम मीडियम सा इसका आटा गूँथना है। और जैसे कि देख रहे ये आटा जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही आटा आपको गूँथना है। और इसे हम कुछ टाइम के लिए साइड में रख देते हैं रेस्ट पे, तब तक हम इसकी फिलिंग बनाते हैं। तो इसकी फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार अंडे लिए हैं, जिसके छिलकों को अच्छे से मैंने निकाल दिया है, उबले हुए अंडे हैं ये। और इसको हम ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। हमें बहुत अच्छे से कद्दूकस करना है मोटे वाले साइड से। तो सभी को मैंने ले लिया है। इसके बाद मैंने एक तवा लिया है फ्राई पैन और इसमें एक चम्मच तेल डाल के इसे गर्म कर लिया और इसमें आधा छोटा चम्मच हम जीरा डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन से चार लहसुन की कलियाँ जिसको मैंने कट कर लिया था। इसको हम हल्का सा भून लेंगे। फ्लेम को आप मीडियम रखिएगा पूरे प्रोसेस में। और ये जब थोड़ा सा भून जाए उसके बाद हम एक प्याज डाल देंगे। बहुत ज़्यादा प्याज नहीं डाल रहे, एक मीडियम साइज़ का आप इसमें प्याज डाल दें कट करके जिस तरीके से मैंने डाला है। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा भूनना है अभी हमें। तो पहले मैं इसमें नमक डाल दे रही हूँ। तो एक छोटा चम्मच नमक मैंने डाल दिया जिससे प्याज हमारा जल्दी गल जाए, हमें टाइम थोड़ा कम लगे। इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे, बस हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। अब हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल देंगे। मिर्ची अपने अनुसार डालें, कितना तीखा आपको पसंद है। इसमें मैं आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दूंगी और इसी के साथ आधा छोटा चम्मच Garam masala मैंने डाला है और आधा छोटा चम्मच ही आमचूर का पाउडर हम इसमें डाल देंगे। इससे थोड़ी खटास आ जाएंगी, बहुत ही चटपटी बनती है ये अंदर से फीलिंग। तो आप इसे मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद ही हम इसमें अंडा डाल देंगे जिसको हमने कद्दूकस कर लिया था। बस हमें बस मिक्स करना है और उसके बाद इसे डाल देना है और इसको हम एक मिनट तक और भूनेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना, अच्छे से आप मिला लीजिए। एक मिनट तक आपको भूनना है, इतने में रेडी हो जाएगा। हरा धनिया डालिए और इस गैस को बंद करके इस फिलिंग को हम थोड़ा ठंडा कर लेते हैं।
तो ये ठंडा हो गया है, आटा भी हमारा रेडी है। इसको मैंने थोड़ा सा और गूँथ लिया अभी और इसके बाद हम इसको अच्छे से भरेंगे। तो पहले एक छोटा सा पेड़ा लें और उसको गोल कर लें। आपको कितना बड़ा बनाना है वो टोटली आपके ऊपर है। और इसमें हम छोटा सा जगह बनाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। हाथों से दबाते जाइए उंगलियों से और इसके बीच में एक गोल बना ले कटोरी जैसा। और इसमें हम अच्छा खासा फिलिंग डालेंगे। मुझे फिलिंग अच्छी खासी चाहिए रहती है, पसंद आती है, तो मैंने इसमें दो चम्मच कम से कम डाला है। और इसको हम अच्छे से पैक कर देंगे। आप अंडे को अंदर की साइड दबाते जाइएगा और उसको अच्छे से पैक कर दीजिए। ये हमारा एक बन के रेडी हो गया। ये बिल्कुल हमारे बिहार में जो लिट्टी होता है उसी तरीके से आप इसका पराठा भी बना सकते हैं। बेल के बनाइए, पराठा भी बन जाएगा। तो यहाँ पे मैंने चार पांच पीस रेडी कर लिया है। अब मैंने एक फ्राई पैन लिया है जिसमें हमने अंडे को बनाया था उसी को लिया और इसमें मैंने दो तीन चम्मच तेल डाल के गर्म कर लिया है। और एक एक करके हम अपने लिट्टी को डालेंगे। जितना पैन में आ जाता है आप उतना एक बार में डाल सकते हैं। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड तक अच्छा गोल्डन होने तक हम पकाएंगे। आप इसे हाई फ्लेम पे नहीं पकाइएगा, नहीं तो फिर अंदर से कच्चा रह जाएगा। और आप चाहिए तो बिना तेल के ही बना सकते हैं। आप सिंपल बिना तेल के पैन पे या तवे पे दोनों साइड से पका सकते हैं। इसका पराठा भी बना सकते हैं। देख रहे हैं दोनों साइड से जब गोल्डन हो गया उसके बाद हम एक एक करके इसे हम निकाल लेंगे। बिल्कुल ऐसा ही कलर चाहिए, अच्छे से ये बन जाता है। इसी तरीके से हम बाकी के भी लिट्टी को बना लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक सुंदर सी प्लेटिंग कर दी है। ये अपने आप में इतनी सुंदर है कि इसको ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल इसे हरी चटनी और टमाटर की चटनी के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसकी फीलिंग देख सकते हैं कितनी प्रॉपर है। कुछ नया ट्राई करना चाहते हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा और मुझे इंस्टाग्राम पे इसकी पिक ज़रूर भेजिए कैसी बनी है। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ में।